सलाम भाइयों, सलाम। Welcome to Bitcoin and stock market India. आज जो कंपनी हम आपके लिए लेकर आए हैं वो है voltas. जी हाँ, voltas बड़ी ही सस्ती कीमत में अभी हमें मिल रही है चार सौ सतानवे रुपये में। ये अगर और यहाँ से इसमें डिप्स आते हैं तो बाय करके चलें, ये तो पहले ही मैं आपको बता रहा हूँ। अब इस कंपनी की हम थोड़ी सी बैलेंस शीट को पढ़ लेते हैं। बैलेंस शीट की तरफ देखा जाए तो यहाँ पे जो डेप्ट रेशो है इंडस्ट्री की वो सात सौ तिरसठ परसेंट, सेवन सिक्सटी थ्री परसेंट है और यहाँ पर सिर्फ छः परसेंट डेप्ट नज़र आता है कंपनी में, जो कि इनके लिए बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। फिर आगे चले, इनकी कैश कन्वर्सेशन साइकिल, कंपनी जो मुझे ज़्यादातर अच्छी लगती है उसकी कैश कन्वर्सेशन साइकिल जो है वो अगर बहुत ज़बरदस्त है तो वो कंपनी को बाय करके चलना ही चलना चाहिए। लेकिन कई जगह के ऊपर आपको अभी नज़र भी आएगा कि कंपनी की वैल्यूएशंस जो है वो काफ़ी महंगी कंपनी अभी इस वक्त है। लेकिन कंपनी फ्यूचर को अगर आप देखा जाए कोरोना वायरस के बाद का, क्योंकि करंटली आपके सिनेमा हॉल्स, ऑफिसेज, बिल्डिंग, जितना भी आपका ये सारा इनका जो मेन आइटम है इसी की, वो अभी ब्लॉक पर है, सही है। उसके अंदर कोई इतनी मैन्युफैक्चरिंग और ना आगे से कंज्यूमर जो है उसको कंज्यूम कर पा रहा है। लेकिन फिर भी आपके घरों में तो एसी चलने चलने हैं, आपके घरों में रेफ्रिजरेटर और इनकी और प्रोडक्ट्स जो हैं वो भी चलनी चलनी है। और भी इनके कई ऐसे सेक्टर्स हैं जिन पे वीडियो में आगे आगे बात करेंगे कि ये खाली आपके होम जो इम्प्लायंसेज हैं इनके ऊपर काम नहीं करते, और भी बड़े सेक्टर्स हैं जिनके ऊपर ये कंपनी काम करती है। <clears throat> फिर अगर यहाँ पे इंडस्ट्री करंट रेशो को देखा जाए तो 98% जो है दूसरी इंडस्ट्रीज़ हैं इसके मुकाबले में, और ये 145 पे बैठी हुई है। अगर हम देखें कैश एंड शॉर्ट टर्म, यहाँ पर अच्छा खासा इजाफा हमें नज़र आता है, सही है। और करंट एसेट्स की तरफ देखा जाए यहाँ पर आके तो यहाँ पर भी हमें अच्छा खासा इजाफा नज़र आता है। लाइबिलिटीज़ की तरफ देखा जाए तो इतनी कुछ खास बढ़ी नहीं है, और अगर इक्विटी की तरफ आए हम तो इक्विटी में भी कुछ खास इजाफा नहीं है। तो ये बेहतरीन चीज़ें हैं कि इनके जो एसेट्स हैं वो काफ़ी हद तक बढ़े हैं और लाइबिलिटीज़ इतनी बड़ी नहीं है। लेकिन अगर हम बात की जाए इनकी होल्डिंग्स की तो देखते हैं कि फॉरेन इन्वेस्टर्स जो है उस उन्होंने इसमें कितना निवेश किया हुआ है। तो देखा जाए यहाँ पे फॉरेन होल्डिंग जो है वो खाली 9.8% है, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन होल्डिंग 39.6% है और प्रमोटर होल्डिंग 30% है। प्रमोटर होल्डिंग जो है वो स्टेबल है, वो कम नहीं हुई है। और अगर हम देखा जाए तो रिसेंटली जो कोरोना का फॉल आया मार्केट का, इसके अंदर जो है 10.91% से 9.87% जो है वो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल फंड्स की जो होल्डिंग्स हैं वो कम हुई हैं, लेकिन कोई इतना ख़ास कमी नहीं है। इधर आप देख सकते हैं कि जो इंट्रिंसिक वैल्यू है वो आपको नज़र आती है कि इस कंपनी की सही नहीं है, वैल्यूएशन ज़्यादा है। और अगर हम दूसरे चार्ट की तरफ देखें तो यहाँ पे भी वेरी एक्सपेंसिव हमें नज़र आता है और स्ट्रॉन्ग सेल का साइन दिया जाता है। लेकिन फिर भी मैं इस कंपनी को एक ऐसी बेट कहूँगा जो कि आपको यहाँ पर ये साइट्स जो अपनी वैल्यूएशंस और अपनी सॉफ्टवेयर के जो है वो आउटपुट से बता बता रही हैं कि ये ये हो सकता है आने वाले फ्यूचर में। लेकिन कई कंपनीज जो हैं अगर ऐसे ही बाई की जाती कि हम खाली साइट्स देखते और हमें अच्छी कंपनीज मिल जाती तो सारी दुनिया सिर्फ साइट्स को पैसा देती और अमीर हो जाती, ये बाकी जो है ये ब्रोकर्स ये वो सब ख़त्म हो जाता। साइट्स को पैसे देते, कंप्यूटर्स आप लोगों को स्टॉक्स निकाल के देते और आप उनको बाय करते। तो ऐसा नहीं है, voltas एक बहुत अच्छी कंपनी है, बहुत ज़बरदस्त कंपनी है। और अगर इनके रेवेन्यू की बात की जाए यहाँ पर आकर, यहाँ पर अगर आप इनका रेवेन्यू देखें तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा खासा इजाफा हुआ है। लेकिन नेट इनकम में अगर आप देखें तो यहाँ पर कमी जो है वो हमें नज़र आ रही है, जो कि इतनी चिंता की बात नहीं है क्योंकि डेप्ट रेशो नहीं है। ये कंपनी तो जब भी सस्ते में मिले इसको उठा के चले, जब भी सस्ते में मिले आपको, आप इस कंपनी में इन्वेस्ट करें और अच्छे खासे रिटर्न्स आपको देके जाएगी। ये इधर आप ग्रीन सिग्नल देख सकते हैं, रिटर्न्स वर्सेस एफडीज जो है वो ज़बरदस्त है इस कंपनी के। फिर इस कंपनी के बारे में आप लोगों को ज़रा थोड़ा डेप्थ में बताते हैं कि इस इनकी जो बिज़नेस है उसके अंदर आप देखें कूलिंग एंड रेफ्रिजरेशन, जो रेफ्री रेफ्रिजरेटर्स हैं, आपके फ्रिज फ्रिज हैं, उसके बाद आपके होम अप्लायंसेज में काफ़ी चीज़ें आ जाती है, टेक्सटाइल मशीनरी के अंदर ये हैं, माइनिंग एंड कंस्ट्रक्शन के अंदर ये हैं, और इंटरनेशनल और डोमेस्टिक जो है वो इनका ज़बरदस्त है। ओवर फोर्टी कंट्रीज़ के अंदर ये काम कर रही है voltas, सही है। तो आप देख सकते हैं एक ज़बरदस्त कंपनी है और इंडिया का ऐसी कंपनीज जो है वो होना एक बहुत ब्राइट फ्यूचर की जो है वो संभावना है कि ऐसी कंपनी जो है जब आपको लॉन्ग टर्म टारगेट के अंदर जो है वो हमें हज़ार के ऊपर वैल्यूएशंस में 800 के ऊपर मिलेंगी, हमें यही कंपनियां जब हमें 1500 2000 की मिलेंगी तो अफसोस है कि हम तब भागेंगे इसमें निवेश करने के लिए, इसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए। लेकिन अभी अगर आप देखें तो कंपनी का भाव जो है वो आपको 500 के नीचे मिल रहा है। पहली एंट्री आप इसी भाव में लें, 495, 497 के आसपास लें। दूसरी एंट्री एंट्री जो है आपने चार सौ साठ से पैंठ में लेनी है। और अगर तीसरा डिप आप लोगों को लकीली मिलता है 425 की 435 तक की एंट्री आप लेके चलें और 800 के लेवल, 700 के लेवल, 625 के लेवल तो आपको आने वाले कुछ ही मतलब हफ्तों में दिख सकते हैं। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म आप ये शेयर लेके चले, पाँच साल तक टिक के बैठे रहें इस शेयर के अंदर, तो ये शेयर आपको बहुत हैवी रिटर्न्स दे सकता है। मेरा जो अपना मतलब के बड़ा तरीन टारगेट है voltas का, वो 1400 1500 से लेकर 2000 तक का टारगेट है, लेकिन नियर फ्यूचर 800 से 1000 जो है आपको इसमें कंपनी में देखने में मिल सकता है। तो जो भी भाई हैं स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं तो अपनी पोर्टफोलियो में इस कंपनी को लाजमी शामिल करने के लिए सोचिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। खुदा हाफिज़।